हेलो एवरीवन, तो स्टार्ट करते हैं अपने बी फार्मा 5th semester का पहला सब्जेक्ट, जिसमें हम स्टार्ट करेंगे Industrial Pharmacy part 1। Subject code रहेगा हमारा B P five zero two T. Unit 1 start करेंगे। इससे पहले कि हम यूनिट 1 को स्टार्ट करें, एक मेरा आपसे सिंपल सा क्वेश्चन है जिसका आप आंसर देने की कोशिश करना। तो क्वेश्चन है हमारा कि which dosage form is commonly used for patients who can not swallow tablet और कैप्सूल्स। ओके, तो क्वेश्चन का मतलब है कि वो डोजेज फॉर्म कौन सा है जिसको उन पेशेंट को दिया जाता है जो क्या है टैबलेट को निगल नहीं सकते हैं या फिर उन्हें स्वेलो करने में प्रॉब्लम होती है, तो उन्हें कौन से टाइप का डोजेज फॉर्म हम दे सकते हैं। तो ऑप्शन है आपका ए सपोजिटरी, दूसरा ऑप्शन है आपका ट्रांसडर्मल पैच, तीसरा आंसर है आपका ओरल सॉल्यूशन और लास्ट ऑप्शन है आपका इंजेक्शन। तो इनमें से कौन सा वो डोजेज फॉर्म है जो उन पेशेंट्स को दिया जाता है जो टैबलेट को निगल नहीं सकते, उन्हें कठिनाई होती है। ओके, तो आंसर कीजिएगा कमेंट में, तो देखते हैं कितने लोग सही आंसर देते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना यूनिट 1 Industrial Pharmacy 1। तो यूनिट 1 में हम क्या है, सबसे पहला जो टॉपिक है वो हमारा preformulation studies, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एग्जाम में पूछा जाता है। थोड़ा मैं आपको सिलेबस दिखा देता हूँ। तो सिलेबस में क्या है, हमारा यूनिट 1 रहेगा। इसमें सबसे पहला जो टॉपिक है वो हमारा प्री फॉर्मुलेशन स्टडी, जिसमें हम उसका Introduction देखेंगे preformulation study होता क्या है, Goals क्या होते हैं, Objectives क्या होते हैं। इसके अलावा फिर हमारे जो फिजिको केमिकल करेक्टरिस्टिक्स रहती है ड्रग सबस्टेंस, ड्रग सबस्टेंस यानी, अ, ऐसे हमारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिनको मिला के हम क्या है ड्रग को बनाते हैं। तो वो जो इंग्रेडिएंट होते हैं तो उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज और उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होनी चाहिए, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपकी यूनिट 1 रहेगी, तो ध्यान से देखना, चीज़ों को समझने की कोशिश करना, क्योंकि ये सब्जेक्ट क्या है थ्योरेटिकल है, तो ज़्यादातर चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी और रटने से बेटर है कि आप चीज़ों को समझें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो preformulation study क्या होता है इसका हम Introduction देखते हैं। तो देखिए, इसकी मैं आपको डेफिनेशन बताता हूँ। Before making medications like tablets and capsules, we need to check if the new drug and its ingredients are suitable for the chosen formulation. This process is called preformulation. तो देखिए, इसे मैं आपको बिल्कुल सिंपल समझाता हूँ कि फॉर एग्जाम्पल के मान लीजिए हमें क्या है चाय बनानी है। ओके, तो चाय का एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे। तो हमें क्या है यहाँ पे टी बनानी है, टी। अब चाय बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, हमें चाहिए शुगर, इसके अलावा हमें चाहिए चाय पत्ती। ओके, तो चाय पत्ती ले लेते हैं। इसके अलावा हम इलायची ले सकते हैं, अ, अदरक ले सकते हैं, कुछ भी, इलायची या फिर अदरक। इसके अलावा हमें दूध भी चाहिए। ओके, तो हमने यहाँ पे मिल्क भी ले लिया। अब इससे पहले कि हम चाय को बनाएं, हम क्या है ये सारे के सारे इंग्रेडिएंट को चेक करेंगे कि हमारा जो दूध है वो ठीक है या नहीं है। ऐसा तो नहीं है वो ख़राब हो गया है, ऐसा तो नहीं है उसमें बहुत ज़्यादा पानी मिला हुआ है, तो इससे क्या है चाय की जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाएगी। फिर हम चीनी को चेक करेंगे कहीं वो एक्सपायर तो नहीं हो गई है, है ना, और वो परफेक्ट है या नहीं है, अच्छी क्वालिटी की है या नहीं है।
फिर हम चाय पत्ती को चेक करेंगे कि कौन सी कंपनी की है, कोई सस्ती कंपनी तो नहीं है जिसकी जो चाय पत्ती है वो ख़राब भी आती है बहुत सारी कंपनीज की, तो चाय पत्ती भी हमारी अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। फिर हम इलायची वगैरह को देखेंगे, अदरक को देखेंगे, सड़ा हुआ तो नहीं है, मतलब सब कुछ परफेक्ट होना चाहिए। ओके, तो जब हम सारी चीज़ों को चेक कर लेंगे कि ये सारे के सारे जो इंग्रेडिएंट है वो बिल्कुल परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, then हम क्या करेंगे, अपनी जो चाय है उसे बनाना स्टार्ट करेंगे। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं preformulation studies, कि हम कोई भी चीज़ बना रहे हैं, हम चाय बना रहे हैं, तो उससे पहले हम उसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज करेंगे तो उनकी हम जो है स्टडी करेंगे, उनको हम चेक करेंगे कि वो सारी चीज़ें परफेक्ट हैं या नहीं है, ताकि जो चाय है वो हमारी अच्छी क्वालिटी की बन सके। तो ये होती है हमारी preformulation studies. तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो सेम क्या रहता है ड्रग के केस में कि जब भी हम कोई न्यू ड्रग फॉर्मुलेशन बनाते हैं तो उसमें डलने वाले जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, है ना, या फिर जो सबस्टेंस होते हैं, तो उनकी हम क्या स्टडी करते हैं, पहले हम उन्हें चेक करते हैं, हम उनकी फिजिकल और उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं उनको हम चेक करते हैं। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं preformulation studies, यानी फॉर्मुलेशन करने से पहले स्टडी करना। ओके, तो I hope आपके समझ में आ गया होगा, बिल्कुल सिंपल सी इसकी डेफिनेशन थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं प्री फॉर्मुलेशन क्या रहता है। Introduction हमने देख लिया, preformulation studies क्या रहता है। अब प्री फॉर्मुलेशन को भी हम समझते हैं। तो प्री फॉर्मुलेशन मैंने आपको बता दिया है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इसे थ्योरी को देखते हैं। तो preformulation is the research stage where scientist study the physical, chemical and mechanical properties of a new drug. This helps develop a stable, safe and effective dosage form. तो देखिए प्री फॉर्मुलेशन क्या रहता है कि एक तरह की रिसर्च स्टेज रहती है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि चीनी, चाय की पत्ती आपको चेक करनी है, तो ये क्या एक स्टेज होगी कि जिस स्टेज पे आके हम जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनको हम चेक कर रहे हैं, उनकी स्टडी कर रहे हैं। तो सेम क्या रहता है कि जब हम दवाइयाँ बनाते हैं तो उसके जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं चेक करते हैं, तो वो हमारी एक स्टेज होती है, तो उसे हम बोलते हैं रिसर्च स्टेज, कि हम क्या है जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स है तो उनकी हम रिसर्च कर रहे हैं, उनकी स्टडी कर रहे हैं। जहाँ पे जो साइंटिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं कि जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हैं जिससे हम डोजेज फॉर्म बनाएंगे, तो उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज या फिर उनकी जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज रहती हैं किसी भी नई ड्रग को बनाने के लिए, तो उनको हम रिसर्च करते हैं, उनकी स्टडी करते हैं। और ये जो स्टेज रहती है, ये जो स्टेप्स रहते हैं रिसर्च वाले, तो जब हम इसे कंप्लीट करते हैं तो सारी चीज़ें परफेक्ट होने के बाद क्या रहता है, तो जो ड्रग हम बनाते हैं तो वो हमारा क्या स्टेबल रहता है, सेफ रहता है और इफेक्टिव रहता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें एक ड्रग को प्रॉपर बनाने के लिए, ताकि वो सेफ रहे, इफेक्टिव रहे, तो सारी की सारी हमें जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनकी हमें स्टडी करनी रहती है, जिसे हम प्री फॉर्मुलेशन बोलते हैं। तो I hope आपके समझ में आ गई होंगी सारी की सारी चीज़ें। चलिए इसके Objectives को देखते हैं कि इसके Objectives क्या-क्या होते हैं।
तो सबसे पहले तो जो हम प्री फॉर्मुलेशन स्टडी करते हैं तो इससे हमें क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं? तो सबसे पहला बेनिफिट ये मिलता है कि provide useful information for designing drug delivery systems. कि जब हम क्या है ड्रग डिलीवरी सिस्टम्स बनाते हैं, कि मान लीजिए हमने क्या है ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम बनाया या फिर हमने gastro intestinal drug delivery system बनाया, तो वेरियस टाइप के डोजेज डिलीवरी सिस्टम्स रहते हैं, है ना, जो कि हमें लॉन्ग टाइम तक हमारी बॉडी में जो ड्रग्स हैं वो इफेक्ट दिखाते हैं। तो एक तो ट्रेडिशनल रहता है कि हमने टैबलेट बनाई, खाली वो हमारे पेट के अंदर गई तो वो उसने जो इफेक्ट है वो दिखा दिया और जल्दी से उसका जो इफेक्ट है वो ख़त्म हो गया। एक क्या रहता है, हम क्या स्पेशल टाइप का डिलीवरी सिस्टम बनाते हैं जिसमें हम क्या है कि हमने कोई पैच बना लिया जिसमें बहुत सारे ड्रग्स होते हैं स्मॉल अमाउंट में, उस पैच को हमने अपने अंदर बॉडी के अंदर उसे इम्प्लांट कर दिया। अब वो जो पैच है वो धीरे धीरे करके क्या है ड्रग को रिलीज करता रहेगा और ड्रग के लंबे समय तक जो असर है वो दिखाता रहेगा। तो ये क्या हमारा एक स्पेशल टाइप का ड्रग डिलीवरी सिस्टम हो गया। तो जब भी क्या है हम किसी टाइप का ड्रग डिलीवरी सिस्टम बनाते हैं तो उसे बनाने से पहले क्या है उसमें जो डलने वाले इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जो सबस्टेंस होते हैं, जिन्हें मिला के हम क्या है उस ड्रग डिलीवरी सिस्टम को बनाएंगे, तो उसके बारे में जो यूजफुल इन्फॉर्मेशन रहती है वो हमें मिल जाती है, जो प्री फॉर्मुलेशन रहता है उस स्टेज पर। सेकंड पॉइंट की हम बात करें, ensure there are no significant barriers to developing the drug. तो इससे हमें ये चीज़ भी इंश्योर हम कर सकते हैं preformulation studies से कि जो हम नया ड्रग बनाने वाले हैं तो उसके बीच में कोई बैरियर तो नहीं आ रहा है, कोई कमी तो नहीं रह रही है, तो ये चीज़ भी हम इंश्योर कर सकते हैं। थर्ड जो हमारा ऑब्जेक्टिव रहता है वो ये रहता है कि use gather data to create effective dosage form. तो जो प्री फॉर्मुलेशन जब हम करते हैं, स्टडी करते हैं या फिर हम रिसर्च करते हैं, तो उस टाइम पे हमें क्या बहुत सारा डेटा मिल जाता है। अलग अलग हम फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की हम क्या स्टडी करते हैं तो बहुत सारा डेटा हमारे पास इकट्ठा हो जाता है। तो ये जो डेटा हमारे पास गैदर्ड हुआ है, जो इकट्ठा हुआ है, तो इसकी वजह से क्या है हम इन सबको जो अच्छे तरीके से स्टडी करके पूरे डेटा को हम क्या एक बेस्ट जो इफेक्टिव जो डोजेज फॉर्म रहता है उसको हम बना सकते हैं। तो ये इसके Objectives हो गए, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि प्री फॉर्मुलेशन से हमें क्या क्या बेनिफिट होते हैं, क्या क्या चीज़ें हमें मिलती है, यानी क्या क्या चीज़ें हम जान पाते हैं। चलिए ये Objectives हो गए इसके। अब डिस्कस करते हैं इसके Goals क्या हैं। तो सबसे पहला गोल इसका ये है कि determine solubility and crystal form. सबसे पहला गोल ये रहता है प्री फॉर्मुलेशन का कि जब हम प्री फॉर्मुलेशन करते हैं तो जो ड्रग सबस्टेंस रहते हैं ना, जिनकी हम स्टडी करते हैं, ड्रग सबस्टेंस यानी एक तरह के इंग्रेडिएंट्स रहते हैं। ओके, इंग्रेडिएंट्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे, अभी आप बस बेसिक बेसिक चीज़ें समझो, अब इसे मैं ज़्यादा डिटेल में जाऊंगा तो आपके समझ में नहीं आएंगी। तो जो हम फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स यूज करते हैं, देखिए जैसे हमने चाय पत्ती, चीनी, अब जैसे चीनी है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल चीनी है, जब हम चाय बना रहे हैं तो जैसे ही हम चाय की पत्ती डाल देते हैं, चीनी फिर हम उसमें डालते हैं, तो चीनी क्या धीरे धीरे उसमें घुलती है। लेकिन इसी की जगह पे हम क्या है एक ऐसी क्वालिटी की चीनी ले आए जो क्या है घुलती बहुत स्लो है। तो जब हम क्या चाय बनाएंगे तो जो चीनी है वो क्या धीरे धीरे घुलेगी और जो चाय बन जाएगी लेकिन वो चीनी सही तरीके से घुल नहीं पाएगी। तो इससे क्या होगा कि जो चाय की जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाएगी, यानी जो चीनी की जो सॉल्युबिलिटी थी वो कम थी, जिसकी वजह से चाय अच्छी नहीं बनी।
तो जब हम क्या है preformulation study करते हैं तो इससे क्या है, एक तो हमें जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो हम यूज करने वाले हैं ड्रग को बनाने के लिए, उसकी हमें सॉल्युबिलिटी पता चलती है कि उसकी जो सॉल्युबिलिटी है वो कैसी है। जब हम दवा को बना लेंगे तो वो जो दवा है वो हमारे पेट में जाके अच्छे तरीके से सॉल्युबल हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, ठीक है। दूसरा हमारा बेनिफिट रहेगा क्रिस्टल फॉर्म कि जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हम यूज कर रहे हैं तो उसकी क्रिस्टल फॉर्म क्या है। ओके, क्रिस्टल फॉर्म क्या होती है? क्रिस्टल फॉर्म का सिंपल सा मतलब ये रहता है कि मान लीजिए कोई एक फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस है तो उसके अंदर जो कार्बन एटम्स होते हैं तो वो थ्री डी मैनर में अरेंज है या नहीं है। एक तो क्या है क्रिस्टलाइन फॉर्म रहती है क्रिस्टल के अंदर, और एक क्या रहती है एक एमोर्फस फॉर्म रहती है, तो उसके बारे में बाद में और डिस्कस करेंगे। तो एक क्रिस्टलाइन फॉर्म रहती है तो उसमें जो कार्बन एटम्स होते हैं तो वो क्या है एक थ्री डी स्ट्रक्चर में क्या है अरेंज रहते हैं, बिल्कुल सीधे सीधे अच्छे तरीके से सिस्टमेटिक वे में, कुछ ऐसे आप मान सकते हो। तो अभी क्या है बिल्कुल साफ सुथरा आपको स्ट्रक्चर लग रहा है, तो ये क्या हमारा थ्री डी क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर रहता है। दूसरा हमारा एमॉर्फस रहता है जिसमें जो कार्बन एटम्स रहते हैं तो वो क्या रैंडमली ऐसे अटैच होते हैं, कोई उनका एक प्रॉपर सिस्टमेटिक वे नहीं होता है, तो इसको हम एमॉर्फस बोलते हैं। तो जब क्या हम preformulation study करते हैं तो उस टाइम पे जो फार्मास्यूटिकल सबस्टेंस होते हैं तो एक तो उनकी हमें सॉल्युबिलिटी पता चलती है, दूसरा हमें ये पता चलता है कि उसका जो क्रिस्टल फॉर्म है वो किस टाइप का है, क्रिस्टलाइन सॉलिड है या फिर क्या है एमॉर्फस है, तो ये सारी चीज़ें। सेकंड गोल की हम बात करें तो study the drugs release rate. Okay, तो जब क्या है डोजेज फॉर्म बन जाता है तो उसकी रिलीज रेट रहती है। अब यहाँ पे जो हम फॉर्मुलेशन बना रहे हैं तो बेसिकली हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि जो हमारे स्पेशल टाइप के डिलीवरी सिस्टम्स रहते हैं, जिसमें हम क्या है ट्रेडिशनल ड्रग तो बनाते ही हैं, लेकिन कुछ हम स्पेशल टाइप के ड्रग्स भी बनाते हैं जिसमें क्या है रिलीज रेट रहती है कि जो ड्रग है वो कितनी तेज़ी से रिलीज हो रहा है। मान लीजिए हमने एक टैबलेट बनाई, उसके ऊपर हमने कोटिंग कर दी, कोटिंग हमने कुछ ऐसी कर दी जब वो हमारे पेट के अंदर गई तो वो जो कोटिंग है वो हट ही नहीं रही है, जो ड्रग है वो रिलीज हो ही नहीं पा रहा है ढंग से, काफ़ी स्लो रिलीज हो रहा है, तो बॉडी में जो इफेक्ट है वो भी स्लो दिखेगा। सेकंड हम उसमें क्या है कोटिंग इस टाइप की कर देते हैं जो बहुत जल्दी हट जाती है, तो जैसे वो पेट के अंदर गई तो बहुत जल्दी से हट गई, ड्रग जल्दी से घुल गया और उसने क्या है जल्दी से इफेक्ट दिखाया। लेकिन जो ड्रग का जो असर है वो हमारी बॉडी में ज़्यादा देर के लिए होना चाहिए था, तो इसकी वजह से क्या होगा कि कम देर तक वो असर दिखाएगा क्योंकि कोटिंग जल्दी हट गई। तो कहने का मतलब मोटा मोटा ये है कि जब भी हम क्या डोजेज फॉर्म को बनाते हैं उसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज कर रहे हैं तो उन्हें यूज करने के बाद जो ड्रग हमारा बनेगा तो उसकी रिलीज रेट क्या रहेगी, जो ड्रग के मॉलिक्यूल्स है, जो ड्रग है, जो मेन हमारा एपीआई है, तो वो कितनी जल्दी जल्दी रिलीज होगा, तेज़ी से होगा, स्लो होगा, तो वो सारी चीज़ें डिपेंड करती है किसके ऊपर, फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के ऊपर। तो preformulation study में हमें ये चीज़ भी पता चलती है। नेक्स्ट आता है स्टेबलाइज फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स। तो जो फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स रहती है फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की, जैसे कि क्रिस्टलाइन फॉर्म है, एमॉर्फस है, है ना, तो ये सारी चीज़ें, पॉलीमॉर्फिज्म हो गया, तो ये सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं preformulation study में। अभी जो वर्ड मैंने आपको बोले उनमें कंफ्यूज मत होना, आगे जाके डिस्कस करेंगे अभी।
नेक्स्ट आता है हमारा ensure no interaction with common excipients. जब preformulation study करते हैं तो बेसिकली क्या रहता है कि मान लीजिए हमारा एपीआई है, एपीआई हमारा क्या रहता है, मेन फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट होता है जिसको हम एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बोलते हैं। यानी एक टैबलेट के अंदर मान लीजिए ये हमारी एक टैबलेट है, अब इस टैबलेट के अंदर क्या रहेगा कि हमारी दो तीन चीज़ें रहती हैं। एक तो हमारा मेन एपीआई रहता है, बाकी हमारे एक्सीपिएंट्स रहते हैं। अब एपीआई मेन क्या रहता है हमारा, जो हमारी डिजीज को ठीक करता है, जो एक्चुअल में हमारी बॉडी में असर दिखाएगा, वो तो इसमें काफ़ी कम अमाउंट में रहता है। कि मान लीजिए ये फिफ्टी एम जी की टैबलेट है तो इसमें जो है एपीआई हमारा लगभग टेन एम जी रहेगा, तो बाकी का फोर्टी एम जी क्या है, बाकी का फोर्टी एम जी हमारा एक्सीपिएंट्स रहता है। जैसे कि टेस्ट एनहेंसर्स हो गए, कलर एक्सीपिएंट्स हो गए, है ना, इसके अलावा फ्रेगनेंस, और बाकी इसमें जो उसकी सॉलिडिटी को, सॉल्युबिलिटी को बढ़ाने के लिए क्या हम बहुत सारे एक्सीपिएंट मिलाते हैं। तो मेन एपीआई के साथ साथ हम एक्सीपिएंट्स को मिलाते हैं। तो जब क्या है एक्सीपिएंट्स को मिलाता, अब एपीआई हम डायरेक्ट तो ले नहीं सकते, क्योंकि वो क्या है जब हम रॉ फॉर्म में एपीआई को बॉडी के अंदर एंटर कराएंगे तो एक तो उसका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है वो काम नहीं करेगा सही से, मतलब बॉडी के अंदर एक तो वो जाएगा ही नहीं, हो सकता है जो एपीआई है वो बहुत ज़्यादा कड़वा हो, तो हमारी बॉडी क्या उसे एक्सेप्ट नहीं करेगी, यानी हमें खाने में भी प्रॉब्लम होगी। तो इसके साथ हम क्या करते हैं कि एक्सीपिएंट्स को यूज करते हैं, जो क्या है एक तो ड्रग की सॉल्युबिलिटी को बढ़ाते हैं, और ये चीज़ भी इंश्योर करते हैं कि जो ड्रग है वो हमारी बॉडी में ऐसा ना हो कि जल्दी जाते ही घुल जाए, आराम आराम से घुले, जो उसकी रिक्वायर्ड जो रिलीज रेट रहती है, है ना। तो इसलिए हम एक्सीपिएंट्स को यूज करते हैं। बाकी टेस्ट को इंक्रीज करने के लिए ताकि कड़वी ना लगे, बच्चे भी खा सके। इसके अलावा उसमें कलर एक्सीपिएंट्स भी मिलाए जाते हैं ताकि देखने में ठीक लगे, अपीयरेंस अच्छा लगे। तो ये सारी चीज़ों को हम एपीआई के साथ मिलाते हैं। तो ये जो हम एक्सीपिएंट्स को एपीआई के साथ मिला रहे हैं, तो ये जो एपीआई है वो इन एक्सीपिएंट के साथ किसी तरह का इंटरेक्शन ना करे, ऐसा ना हो कि आ, हम जो ऐसे एक्सीपिएंट्स मिलाते हैं जिससे क्या है जो एपीआई है वो हमारा ख़राब हो जाए, है ना, वो काम ही ना करे, वो अपना काम ही ना करके दिखाए। तो इसलिए क्या है जब हम preformulation study करते हैं तो उससे हमें ये चीज़ पता चलती है कि जो हम एक्सीपिएंट उसमें मिला रहे हैं ड्रग को बनाने के लिए, तो वो क्या है एपीआई के साथ इंटरेक्शन नहीं करेगा, यानी एपीआई को वो जो है इंटरप्ट नहीं करेगा, उसकी जो काम करने की जो कैपेसिटी है उसको जो ख़राब नहीं करेगा। तो ये सारी चीज़ हमें preformulation study में ही पता चल पाती है। चलिए फैक्टर्स की बात करते हैं। फैक्टर्स में हम ये देखते हैं कि जो हम फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स यूज कर रहे हैं तो उसमें कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो हमें ध्यान में रखने पड़ते हैं कि जो हम फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट यूज कर रहे हैं कि मान लीजिए हम क्या है आ, हम क्या है कोई सॉल्युबिलिटी एनहेंसर्स मिला रहे हैं उसमें, सॉल्युबिलिटी एनहेंसर्स जो क्या है ड्रग की जो सॉल्युबिलिटी है उसको इंक्रीज करेंगे, उसको बढ़ाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना रहेगा कि हमें बहुत सारे फैक्टर्स को चेक करना पड़ेगा कि जो हम इंग्रेडिएंट उसमें मिला रहे हैं, जो एक्सीपिएंट्स या फिर हम कोई भी सबस्टेंस उसमें मिला रहे हैं, तो हमें क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए।
सबसे पहला तो ये कि ड्रग की जो पीएच और जो पीकेए रहती है, जिसे हम एसिडिटी और बेसिसिटी बोलते हैं, तो वो क्या ठीक होनी चाहिए कि जब ड्रग हमारी बॉडी के अंदर जाएगा एसिडिक या बेसिक मीडियम में जब वो जाके इंटरेक्ट करेगा तो वो अनस्टेबल ना हो जाए, उसकी जो एक्टिविटी है वो ख़राब ना हो। दूसरा ये कि उसकी जो सोल्युबिलिटी है, तो ड्रग जब हमारी बॉडी के अंदर जाएगा तो वो कितने अच्छे तरीके से डिजोल्व होगा, ये चीज़ भी हमें पहले से ही जाननी रहती है। ये सारे फैक्टर्स हम चेक करते हैं ड्रग को ड्रग को बनाने से पहले। फिर हमारा थर्मल स्टेबिलिटी आती है कि जब हमारी बॉडी के अंदर क्या एक हीट रहती है, मतलब एक हमारी बॉडी का खुद का टेम्परेचर रहता है, तो ड्रग जब हमारी बॉडी के अंदर जाएगा तो उस हीट में जाके वो जो ड्रग है वो स्टेबल रहेगा या नहीं रहेगा। तो ये चीज़ हम क्या है preformulation studies में ये सारी चीज़ें हम पता करके चलते हैं, सारे फैक्टर्स को देख के चलते हैं। फिर आता है हमारा डिसोसिएशन कांस्टेंट, तो ड्रग की जो आयनाइजेशन प्रॉपर्टी रहती है तो ये भी क्या एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है। फिर हमारी कॉम्पेटेबिलिटी स्टडीज आ जाती है, जिसमें हम क्या है जो ड्रग का जो इंट्रैक्शन रहता है तो कुछ मतलब टेक्निक्स रहती हैं जिस जिसे हम एफ टी I R या फिर डी एस सी बोलते हैं। तो ये जो F T I R technique रहती है ना, तो इसकी फुल फॉर्म रहती है फोरियर ट्रांसफॉर्म इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी। और जो हमारी डी एस सी रहती है इसका मतलब रहता है डिफरेंशियल स्कैनिंग कैलोरीमेट्री। ओके, तो ये जो F T I R technique रहती है इसकी मदद से हम क्या करते हैं कि जब हम ड्रग को डेवलप करते हैं ना, उसे फॉर्मुलेट करते हैं, तो हम एक्सिपिएंट्स को क्या है मिलाते हैं ए पी आई के साथ। तो ये जो टेक्निक रहती है एफ टी I R, तो इसमें क्या है बेसिकली एक तरह की एक इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक रहती है, जिसमें हम क्या है जब आपस में जब मिलाते हैं एक्सिपिएंट्स को और ए पी आई को, तो उनके बीच में किसी तरह का इंटरेक्शन तो नहीं हो रहा है, है ना। बेसिकली क्या है इंटरेक्शन में क्या रहेगा कि मान लीजिए हम ड्रग को एक्सिपिएंट के साथ मिला रहे हैं, तो जैसे ही हमने उसे मिलाया तो अगर क्या है ए पी आई के बीच में, यानी जो मेन ड्रग है और जो हमारे एक्सिपिएंट है उनके, तो उनके बीच में अगर किसी तरह का कोई बॉन्ड फॉर्म हो जाता है, किसी तरह का इंटरेक्शन रहता है आ, किसी अदर कंपाउंड के साथ, तो ये जो शिफ्ट रहता है कि किसी कंपाउंड के साथ अलग से एक बॉन्ड बन रहा है, तो ये जो शिफ्ट है वो क्या है इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम में क्या है डिटेक्ट हो जाता है, यानी इस टेक्निक में क्या है डिटेक्ट हो जाता है। तो इससे क्या हमें ये पता चला कि किसी अनदर कंपाउंड के साथ जब बॉन्ड बना है तो इसका मतलब ये है कि जो मेन हमारा जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है तो वो क्या है इंटरेक्ट कर रहा है एक्सिपिएंट के साथ, यानी उसके साथ नया बॉन्ड बना रहा है एक्सिपिएंट के साथ, तो इसका मतलब ये है कि इंटरेक्शन हो रहा है, तो उसकी एक्टिविटी को ये जो एक्सिपिएंट है वो ख़राब कर रहा है। तो ये चीज़ डिटेक्ट होती है F T I R technique से। सेकंड हमारा डी एस सी रहता है। अब डी एस सी का यूज क्या किया जाता है बेसिकली कि ड्रग और एक्सिपिएंट का जो मिक्सचर रहता है तो उसके थर्मल बिहेवियर को स्टडी करने के लिए हम डी एस सी टेक्निक का यूज करते हैं। कि जैसे क्या है किसी तरह का इंटरेक्शन होगा तो जैसे मान लीजिए कोई एक्सिपिएंट है और ए पी आई है, जब उन दोनों को आपस में मिक्स करेंगे तो अगर उन दोनों के बीच में अगर कोई इंटरेक्शन होगा, कोई नया बॉन्ड बनेगा, तो इससे क्या है ड्रग का जो मेल्टिंग पॉइंट होगा, है ना, तो उसमें हमें चेंजेस देखने को मिलेंगे और ये सारी की सारी चीज़ें क्या है डिटेक्ट हो जाती हैं डी एस सी टेक्निक के थ्रू। तो अभी मैंने आपको बता दिया शॉर्ट में, I hope आपके समझ में आ गया होगा। तो बेसिकली क्या है दोनों टेक्निक को यूज किया जाता है इंटरेक्शन चेक करने के लिए।
नेक्स्ट हमारा जो फैक्टर आता है वो रहता है ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। तो स्टेबिलिटी इन डिफरेंट एनवायरनमेंट। तो जब भी क्या है ड्रग को, जैसे मान लीजिए ड्रग हमने बना लिया, अब ड्रग को बनाने के बाद हम क्या उसे स्टोर भी करेंगे कहीं पे, कोई गोडाउन होगा कहीं पे जो स्टोरेज रहता है वहाँ पे हम उसे स्टोर करेंगे। तो वहाँ पे एनवायरमेंटल कंडीशंस अलग अलग हो सकती हैं, हो सकता है ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो, टेम्परेचर कम ज़्यादा हो रहा हो वहाँ पे। तो इन सारे एनवायरनमेंट्स में या फिर टेम्परेचर में कोई चेंजेस आ रहे हैं, या हमारी बॉडी के अंदर जाए, या जब हमारी बॉडी के अंदर जाएगा तो टेम्परेचर अलग मिलेगा उसे, और जब हम उसे टेस्टिंग करेंगे तो अलग टेम्परेचर होगा, पीएच अलग हो सकता है हमारी बॉडी के अंदर। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो एनवायरनमेंट्स रहते हैं तो उसमें हम इसे चेक करेंगे कि मतलब जो ड्रग की जो स्टेबिलिटी है वो सही है या नहीं है, मतलब ड्रग स्टेबल है या नहीं है डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट्स में। तो मतलब जैसे हमने कहीं स्टोर कर दिया तो कहीं उसमें ऑक्सीडेशन या रिडक्शन तो नहीं हो रहा है, है ना। तो ये सारी चीज़ें चेक की जाती हैं, इंपॉर्टेंट फैक्टर है काफ़ी ज़्यादा। और सबसे लास्ट फैक्टर की हम बात करें तो पार्टिकल साइज। तो ड्रग का जो पार्टिकल साइज रहता है तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो छोटा पार्टिकल साइज रहेगा तो ड्रग का जो एक्शन होगा, काम करने का तरीका वो अलग होगा, और ड्रग का जो पार्टिकल साइज है वो बड़ा होगा तो काम करने का अलग तरीका रहेगा। अब पार्टिकल साइज का कुछ ऐसा सिस्टम मान लो आपके पार्टिकल साइज अगर छोटा होगा तो ड्रग का जो डिजोल्यूशन रेट रहेगा तो वो क्या इंक्रीज हो जाता है, ड्रग का डिजोल्यूशन रेट, है ना। डिजोल्यूशन का मतलब है कि एक ड्रग क्या है जब हमारी बॉडी के अंदर जाएगा तो वो क्या छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड हो जाता है, और जब क्या छोटे छोटे पार्टिकल्स में वो टूट जाता है तो जितने छोटे पार्टिकल्स होंगे उतना ही ज़्यादा वो क्या है सरफेस एरिया कवर करेंगे, तो उतना ही ज़्यादा अच्छे तरीके से वो एब्जॉर्ब होंगे। तो छोटे पार्टिकल साइज का मतलब ये फ़ायदा रहता है। और इससे क्या है मतलब अगर बड़े पार्टिकल साइज रहेंगे तो एब्जॉर्प्शन में भी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जब एब्जॉर्ब होता है इंटेस्टाइन के थ्रू या किसी भी वॉल के थ्रू तो उसमें क्या छोटे छोटे पोर्स होते हैं, अलग अलग टेक्निक्स रहती है एब्जॉर्प्शन की, है ना। तो उसमें क्या अगर बड़ा पार्टिकल साइज होगा तो उसे एब्जॉर्ब होने में डिफिकल्टी आएगी, लेकिन छोटा पार्टिकल साइज होगा वो तो आसानी से क्या है एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो ये मतलब डिफरेंस रहता है। एब्जॉर्प्शन और बायोअवेलेबिलिटी में तो फ़र्क आता ही है पार्टिकल साइज से। कंटेंट यूनिफॉर्मिटी हो गया, स्टेबिलिटी हो गया, manufacturing process, control and release, तो ये सारी चीज़ों में क्या है पार्टिकल साइज एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और मेरे हिसाब से क्या ये छोटा पार्टिकल साइज रहता है वो क्या परफेक्ट रहता है एक डोजेज फॉर्म के लिए, किसी भी टाइप का हो। तो ये था हमारा प्री फॉर्मुलेशन फैक्टर्स। हमने क्या Introduction देख लिया प्री फॉर्मुलेशन का, उसके Objectives क्या है, उसके Goals क्या है और फैक्टर्स क्या क्या है, किन किन चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है जब भी क्या है ड्रग को डेवलप किया जाता है उससे पहले। तो ये सारे के सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखा जाता है। चलिए अब एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करते हैं। अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं study of physico chemical characteristics of drug substance. Drug को बनाने से पहले क्या है, हम उसमें जो फार्मास्यूटिकल सबस्टेंस हम यूज करते हैं तो उनकी जो फिजिकल और जो केमिकल जो करेक्टरिस्टिक्स रहती है तो उनको हम एनालाइज करते हैं प्री फॉर्मुलेशन में, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो यूनिट वन है ये क्या है प्री फॉर्मुलेशन के ऊपर ही है। तो प्री फॉर्मुलेशन में हम क्या क्या चीज़ें देखने वाले हैं तो वो सारी की सारी आप पढ़ोगे यहाँ पे। तो अब क्या है प्री फॉर्मुलेशन में हम क्या देखते हैं कि जो ड्रग सबस्टेंस रहते हैं, कोई भी ड्रग सबस्टेंस है तो उसकी जो फिजिकल जो प्रॉपर्टीज रहती है, करेक्टरिस्टिक्स रहती है और जो उसकी केमिकल करेक्टरिस्टिक्स रहती है, ओके, तो दोनों चीज़ों को हम चेक करते हैं प्री फॉर्मुलेशन में, और परफेक्ट होने के बाद ही क्या है हम मतलब आगे फर्दर मूव करते हैं, तभी जाके हम क्या है ड्रग को फॉर्मुलेट करते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें। फिजिको केमिकल का मतलब होता है फिजिकल एंड केमिकल करेक्टरिस्टिक्स। चलिए तो यहाँ पे क्या होता है preformulation study में, तो सबसे पहले क्लासिफिकेशन देख लेते हैं छोटा सा। पहले हम फिजिकल प्रॉपर्टीज देखते हैं फार्मास्यूटिकल सबस्टेंस की, इसमें भी हम काफ़ी सारी चीज़ें देखते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी में। एक तो हम पहला जो रहता है वो हमारा बल्क करेक्टराइजेशन, जिसमें हम क्या है ड्रग की जो फिजिकल फॉर्म रहती है उसको देखते हैं, ड्रग की नहीं मतलब ड्रग सबस्टेंस की। उसके बाद polymorphism, particle size, particle shape, flow properties, और फिर हमारा दूसरा आता है वो रहता है सॉल्युबिलिटी एनालिसिस, जिसमें हम ionization constant P K, P H solubility profile, फिर हमारा पार्टीशन कोफिशिएंट, ओके। तो ये हमारी सेकंड फिजिकल प्रॉपर्टी होगी। थर्ड हम बात करें कैटेगरी की तो वो रहता है स्टेबिलिटी एनालिसिस, जिसमें हम stability in toxicology formulations, solution stability या पीएच रेट प्रोफाइल, और फिर रहता है हमारा सॉलिड स्टेट स्टेबिलिटी, जिस, जिसमें हम बल्क स्टेबिलिटी और कॉम्पेटिबिलिटी दो चीज़ों को चेक करते हैं। तो ये हमारी बेसिकली क्या एक तरह की कैटेगरी होगी हमारी, जिसमें फिजिकल प्रॉपर्टीज के अंदर इतनी सारी चीज़ों को चेक करते हैं, सारे के सारे फैक्टर्स को हम चेक करते हैं ड्रग को बनाने से पहले preformulation study के अंदर। इसके अलावा एक और हमारा रहता है जिसमें हमारा केमिकल प्रॉपर्टीज रहती है, जैसे कि ऑक्सीडेशन हो गया, फोटोलाइसिस, पॉलीमराइजेशन, डीकार्बोक्सिलेशन, हाइड्रोलाइसिस और रेसमाइजेशन, इसके अलावा आइसोमराइजेशन, फिर हमारा एंजाइम डिकम्पोजिशन, ठीक है। तो ये सारे के सारे फैक्टर्स हमारे केमिकल प्रॉपर्टीज वाले हो गए। अब बेसिकली ये सारे के सारे आपको नहीं पढ़ने हैं, जैसे फॉर एग्जांपल फिजिकल प्रॉपर्टीज में क्या है, हम फिजिकल फॉर्म देखेंगे, पॉलीमॉर्फिन देखेंगे, पार्टिकल साइज, पार्टिकल शेप और फ्लो प्रॉपर्टी। इसके अलावा हमारे ये तीनों सॉल्युबिलिटी एनालिसिस वाले भी रहेंगे। तो जो सिलेबस में दिया हम उसके अकॉर्डिंग ही चलेंगे, ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाने वाले। तो जितनों पे ये टिक लगाए बस हम इतने ही कवर करेंगे। कुछ हमारे केमिकल प्रॉपर्टीज है उसको भी हम चेक करेंगे। तो अभी मैंने आपको क्या क्लासिफिकेशन बता दिया है, लेकिन इसमें ये जो सारी की सारी चीज़ें दी हुई है काफ़ी डिटेल में हमें देखनी पड़ेंगी। तो अभी फ़िलहाल वीडियो लेंथी हो चुका है, तो नेक्स्ट वीडियो से हम कवर करेंगे इसकी सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज और सारी की सारी केमिकल प्रॉपर्टीज, ओके, जिससे क्या हमारी ऑलमोस्ट जो आधी यूनिट है वो फिनिश हो जाएगी। और सेकंड पार्ट में हम क्या है ये दोनों को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो ये था आज का हमारा सिंपल सा वीडियो। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। डिटेल में पढ़ना चीज़ों को ज़रूरी रहता है, क्योंकि ये याद करने वाला सब्जेक्ट है, तो चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रटना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत ज़्यादा दिया हुआ है रटने के लिए। इसलिए क्या समझने की कोशिश करें। तो आज का फोकस मेरा समझाने पे ही रहा है कि preformulation study होती क्या है। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तब तक के लिए good bye and take care.